दोस्तों, काफी लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि kinemaster में जो green screen है उसकी एडिटिंग कैसे की जाती है। बहुत ही सिंपल स्टेप होता है, लेकिन पता नहीं लोग क्यों नहीं कर पाते हैं। आपको कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही सिंपल सा स्टेप होता है, उसमें में आप green screen की वीडियो एडिट कर पाएंगे। चलिए मैं करके बताता हूं कि किस तरह से आपको करना है। यहां पर मैं एक नई वीडियो बनाता हूं, क्रिएट न्यू पर क्लिक करता हूं। सोलह नाइन मैंने लिया है। अगर आप यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं या किसी भी तरह की वीडियो प्रोड्यूस करना चाहते हैं तो सोलह नाइन हमेशा लेना चाहिए। यहां पर मैं नेक्स्ट कर दूंगा और नेक्स्ट करने के बाद यहां से मुझे कोई भी वीडियो लेनी है जिसका मुझे ग्रीन स्क्रीन इफेक्ट करना है या ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो लेनी है। लेकिन ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो तभी लेनी चाहिए जब आपने बैकग्राउंड में कोई वॉलपेपर या कोई वीडियो लगा रखी हो। तो सबसे पहले हम चूज करेंगे कोई भी बैकग्राउंड या कोई वॉलपेपर। जैसे कि मैं यहां पर क्लिक करता हूं और मैं कोई यहां पर बैकग्राउंड ले लेता हूं। जैसे कि मैंने यहां पर ये, ये इस रूम वाला ये मैंने बैकग्राउंड ले लिया है, ठीक है, बैकग्राउंड ले लिया है। और बैकग्राउंड को हम उतना बड़ा कर देते हैं जितनी बड़ी एडिट हमें वीडियो करनी है। मान लीजिए मुझे एक मिनट की वीडियो एडिट करनी है तो एक मिनट का मैंने ये बैकग्राउंड लगा दिया। बैकग्राउंड को लाने के लिए आपको मीडिया पर जाना है। यहाँ देखिए ये मीडिया पर मैं क्लिक करता हूँ और वहाँ चले जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको लगा दिया है। अब हमें क्या करना है कि अब हमें मीडिया में नहीं जाना है, अब हमें लेयर का इस्तेमाल करना है। जो भी वीडियो या फोटो लेके आनी है वो लेयर से लेके आनी है। तो यहाँ पर हम ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो एडिट करेंगे जिसके लिए हमें वीडियो लेके आनी है, तो लेयर का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि वीडियो आएगी इस, इस फोटो के नीचे। तो यहां पर लेयर देखिए, आप स्क्रीन पर देखिए, लेयर पर क्लिक करते ही लेयर खुल गई। अब हम मीडिया में जाएंगे और वहां से ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो लेके आएंगे। तो यहां पर मैंने क्लिक किया और मैं देखता हूं कोई ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो हो। तो यहां पर एक वीडियो है ग्रीन स्क्रीन वाली, ये छोटी है ज़्यादा तो इसको मैं डिलीट कर देता हूं। मैं दोबारा से लेयर में जाता हूं और यहां से देखता हूं कोई थोड़ी सी बड़ी वीडियो हो। तो ये देखिए मैंने एक वीडियो ले ली है ग्रीन स्क्रीन वाली और ये वीडियो कितनी बड़ी है, इतनी बड़ी है। अब इसको मुझे एडिट करना है। सबसे पहले ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो अच्छी तरह से उसका वीडियो रिकॉर्डिंग हुआ होना चाहिए, बैकग्राउंड आपका सही होना चाहिए, परछाई नहीं आनी चाहिए, ये पहली शर्त होती है। तो कोई भी सलवटें नहीं होनी चाहिए ग्रीन स्क्रीन पर और बैकग्राउंड में जो लाइट है उसका मतलब इफेक्ट पूरी तरह से होना चाहिए, कहीं भी परछाई नहीं होनी चाहिए, वरना एडिटिंग में दिक्कत आती है। तो यहाँ ये वीडियो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इस वीडियो को हमें ग्रीन स्क्रीन करने से पहले कट करना होता है, यानी वो एरिया हटाना होता है जो कि एडिट नहीं हो सकता। तो यहाँ पर मैंने वो एरिया हटा दिया जो एडिट नहीं हो सकता, बाकी का मैं एडिट कर लूँगा। तो यहाँ पर सबसे पहले ग्रीन स्क्रीन वाली जो वीडियो रिकॉर्डिंग है उसको करना है सेलेक्ट। सेलेक्ट करते ही इस तरीके से ये सर्किल बन जाएगा। सर्किल बनने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग में नीचे की तरफ आना है और देखना है क्रोमा की। क्रोमा की सभी किसी भी तरह का क्रोमा की किसी भी तरह का वीडियो एडिटर होता है, अधिकतर में दिया होता है और kinemaster में इस तरीके से आपको दिख जाएगा। एक लड़की बनी होगी और क्रोमा की लिखा होगा। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर सिर्फ एनेबल कर देना है, यानी इसको ऑन कर देना है। ऑन करते ही ऑटोमेटिक जितना ये इफेक्ट करना है, जितना ये एडिट करना है, ऑटोमेटिक हो जाता है। बाकी हमें मैनुअली करना पड़ता है काम में अच्छा फिनिश लाने के लिए। तो यहाँ पर ये दो लड़कियां दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ पर ये रेड कलर जो दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है बैकग्राउंड को हम ज़्यादा ब्लैक कर सकते हैं और कम ब्लैक कर सकते हैं। तो अभी कम ब्लैक है, यानी कि ग्रीन स्क्रीन वाला पर्दा परछाई में दिखेगा, तो इसको हम ज़्यादा ब्लैक करेंगे। तो नीचे वाले को मैंने पकड़ लिया है और इसको आगे करेंगे तो आपने देखा कि मेरे बैकग्राउंड में जो ग्रीन स्क्रीन है वो बिल्कुल ब्लैक हो जाएगी। तो यहाँ पर इसको बिल्कुल ब्लैक करेंगे तभी पीछे आपकी जो परछाई है वो नहीं आएगी। और ऊपर वाले को देखेंगे तो ऊपर वाले में केवल रेड कलर की लड़की है और इसको हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे, यानी 28 है, इसको मैं 30 31 कर दूंगा। उतना ही करना है जितना हो सके। सेटिंग कर करके बार बार आपको देखना है कहां पर आपकी जो सेटिंग है वो सही बैठती है। तो मैंने इसको ओके कर दिया, यहां पर ओके कर दिया तो ये देखा आपने कि ये सही तरीके से एडिट हुआ है। अब इसको मैं इससे छोटा बड़ा कर सकता हूँ, जो तीर का निशान दिखाई दे रहा है इससे मैं छोटा बड़ा कर सकता हूँ। और छोटा बड़ा करने के बाद इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा, अपनी उंगली रखूंगा और उंगली को टच कराते ही इधर उधर सरकाऊंगा तो ये इस साइड उस साइड चली जाएगी। तो आप जहां भी इसको रखना चाहते हैं उधर ले जा सकते हैं और ऐसे करके तीर से इसको बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए, तो मैंने इसको बड़ा कर लिया जितना मुझे दिखाना है और मैं इसको रख देता हूं यहां पर। अब सबसे बड़ी कमाल की चीज ये है कि आपको जो बैकग्राउंड है उससे अपनी वीडियो को मैच कराना है। ऐसा ना लगे कि आपने अलग से वीडियो रिकॉर्ड की है, जितना हो सके उतना मैच कराना है। तो यहां पर मैंने इसको रख दिया, यानी कि आपने ये देखा बगल में बेड रखा हुआ है बैकग्राउंड में और ये बगल में कंप्यूटर रखा हुआ है और पीछे कंप्यूटर रखा हुआ है। तो यहां पर बीच में गैप है, तो बीच में गैप है इसका मतलब मैं यहां पर कुर्सी डाल के बैठा हूं, तो मैं यहां पे इसको रख सकता हूं। ठीक है, इस तरह से बिल्कुल फोटो जो है, वीडियो जो है ओरिजिनल लगेगी। अगर मैं इसको इस पर कर देता हूं बेड पे, तो कोई भी बेड देख के कह सकता है कि ये किस तरह से बैठा है। तो ये थोड़े से ट्रिक्स होते हैं जिसे आपको करना है अपनी वीडियो को और अच्छा करने के लिए। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो यहां पर मैंने इसको सेट कर दिया। अब हम इसको चला के देखते हैं।
हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोग है या कम उसकी रैम है तो मैं कुछ ऐसी फेमस सेटिंग बता रहा हूँ जिससे आपका जो।
फ़ोन है वो कभी हैंग नहीं होगा, उसकी स्पीड भी बढ़ जाएगी और आपकी जो बैटरी की खपत है वो भी कम हो जाएगी।
तो यहाँ पर आपने देखा कि वीडियो चल रही है तो आपको किस तरह से एक्सपीरियंस आ रहा है। अगर आपको दोबारा से ये स्टेप फॉलो करना है तो इसी वीडियो को दोबारा से देख लीजिए और आपको सही तरीके से आ जाएगा। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान है। सबसे अच्छी जो बात है वो है कि वीडियो रिकॉर्डिंग जो आपने green screen पर करी है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, यानी लाइटिंग काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, तो एडिटिंग करने में कोई भी परेशानी नहीं आती। आगे आगे इसी चैनल में मैं बताऊंगा कि वीडियो एडिटिंग में अगर आपकी वीडियो थोड़ी सी भी खराब तरह से एडिट हुई है, खराब तरह से रिकॉर्ड हुई है, तो भी आप क्रोमा की यानी कि ग्रीन स्क्रीन की सहायता से बहुत अच्छी अपनी वीडियो को बना सकते हैं। उसकी बहुत सारी अलग-अलग सेटिंग होती है जो मैं आने वाली वीडियो में आपको बताऊं।